पंजाब के नए सीम को कैप्टन अमरिंदर सिंग ने बुलाया है एक बजे चन्नी को कैप्टन ने लंच के लिए बुलाया है ये बहुत बड़ी खबर है, कैप्टन अमरिंदर सिंग बताया जा रहा है कि नाराज है लेकिन इस बीच में उन्होंने खुद चन्नी को अपने घर पर लंच के लिए बुला लिया है और चन्नी के साथ कुछ सांसर्थ, कुछ विधायक भी पहुचेंगे कैप्टन अमरिंदर सिंग खुद तो शापत गिरहन में शामिल नहीं होंगे, जो अपसे कुछी देर में होने वाला है, लेकिन न्योता पहले ही लंच का भेज दिया गया है कैप्टन की तरफ से पंजाब के नए मुख्यमंतरी चन्नी को पंजाब के पूर्व मुख्यमंतरी कैप्टन अमरिंद दिनों में वो बदल सकती है. देखे, जो खबर हमारे पास निकल कर आ रही है, वो कैप्टन अमरिंदर सिंग के जो नजदी की है, उनकी तरफ से ये खबर निकली है, कि एक बज़े अपने फार्म हाउस पर उन्होंने इन्वाइट करा है, मुख्यमंतरी जो अभी शपत लेंगे, उनको लेकर बाचित की गई है, उनको इन्वाइट किया गया है, अपने फार्म हाउस, सिस्वा फार्म हाउस, जो कैप्टन अमरिंदर सिंग का है, उसमें उनको इन्वाइट किया गया है, अब देखते हैं कि उन्होंने इन्विटेशन स्विकार किया है, पहुचते हैं या नहीं पहुचते हैं, हाला कि ये भी कहा जा रहा है कि कुछ विधायक और सांसत भी इसमें शामिल होंगे, फर्मली सबको नहीं बुलाया गया है, ये लंच नए मुख्यमंत्री के लिए रखा गया है, कि वो शामिल होंगे या नहीं लेकिन कैप्टन ने मंत्रित किया है नए मुख्य मंत्री जो अभी कुछ ही पलों में शपत लेंगे मुख्य मंत्री के तौर पर उन्हें अपने यहां लंच पर बिल्कुल तो ठीक है एक बज़े का समय बताया जा रहा है बनी रेकर रंजीता आगे भी आपसे अपडेट लेते रहेंगे लेकिन इन सब के बीच सबसे एहम कबर है वो यह है कि आपसे कुछी देर में चरंजीत सिंग चनी का शपत ग्रहर समारो है इस समारो में 40 लोग शामिल होंगे